हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आज मैं आप लोगों के लिए CONSTITUTIONAL INDIAN LEGAL HISTORY की क्लास फोर लेकर के आई हूँ। जो हमारा CRASH COURSE ऑलरेडी चल रहा था वो तीन वीडियोस मैं ऑलरेडी डाल चुकी हूँ, यूट्यूब चैनल पे लाइव हो चुकी हैं। ये फोर्थ वीडियो है आज हमारा CRASH COURSE का। तो क्योंकि हमारा जो मेयर कोर्ट का टॉपिक है वो लास्ट टाइम चल रहा था, तो मेयर कोर्ट के टॉपिक को ही हम फर्दर कंटिन्यू करेंगे। क्योंकि ये टॉपिक थोड़ा सा बड़ा है और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, तो इसी की इंपॉर्टेंस को ध्यान में रखते हुए हम हर एक आस्पेक्ट इस टॉपिक का कवर करेंगे, ताकि एग्जाम में अगर किसी भी तरीके से इससे क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो हम उसको आंसर कर पाए। ठीक है, तो बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं अपने टॉपिक को। आइए स्टार्ट करते हैं मेयर कोर्ट के प्रोविजंस के बारे में। So provisions for charter of 1726, provisions for charter of 1726, provisions for charter of 1726। Charter 1726 के प्रोविजन क्या थे? यहां अगर मैं बात करूं चार्टर 1726 के प्रोविजंस की, तो वो कुछ इस तरीके से थे। पांच पॉइंट्स मैं आप लोगों को नोट करवाऊंगी, वो पांच पॉइंट्स हम लोगों को इलेबोरेट करना है, बट पहले मैं आपको की पॉइंट्स नोट करवा रही हूं। फर्स्ट है, फर्स्ट है establishment, establishment of corporation, establishment of corporation, establishment of corporation at Bombay and Calcutta. देखिए मद्रास में तो पहले ही एस्टैब्लिशमेंट हो चुका था कॉर्पोरेशन का, लेकिन क्योंकि वहां पर सक्सेसफुल एस्टैब्लिशमेंट कॉर्पोरेशन का हुआ था और प्रॉपर वर्किंग हो रहा था, तो ये डिसाइड किया गया थ्रू चार्टर 1726 कि क्यों ना मद्रास के जैसा ही कॉर्पोरेशन हम बॉम्बे और कैलकाटा में भी एस्टैब्लिशमेंट करें, तो यहाँ ये जो प्रेसिडेंसी टाउन्स हैं इनके अंदर भी अच्छा वर्किंग शुरू हो जाएगा, सक्सेसफुल वर्किंग शुरू हो जाएगा। तो हम एक काम करते हैं, इसी तरीके का कॉर्पोरेशन जो है उसका हम एस्टैब्लिशमेंट करते हैं बॉम्बे एंड कैलकाटा के अंदर में, दो प्रेसिडेंसीज के अंदर भी, ठीक है, दो प्रेसिडेंसी टाउन के अंदर भी। अब हम लोग एक काम करते हैं, टू द पॉइंट एक्सप्लेन करते हैं, तो लास्ट टाइम में जब हम जाएंगे तो लास्ट में हम एक बार, अ, समरी एक बना लेंगे कि क्या हम लोगों ने पांचों पॉइंट क्या डिस्कस किए हैं। ठीक है, तो establishment of corporation at Bombay and Calcutta, आइए इसी पॉइंट को पहले एक्सप्लेन करते हैं हम लोग।
देखो अगर मैं बात करूं तो बेसिक तो हमने जान लिया है कि मद्रास में जो सक्सेसफुल वर्किंग कॉर्पोरेशन एस्टैब्लिशमेंट होने के बाद में हो रहा था उस प्रेसिडेंसी टाउन के बाद में, तो ये डिसाइड किया गया थ्रू चार्टर 1726 कि बॉम्बे और कैलकाटा में भी इसी तरीके का एक कॉर्पोरेशन एस्टैब्लिश किया जाए ताकि इन प्रेसिडेंसी टाउन्स के अंदर भी अच्छा काम हो पाए। तो एक ये डिसाइड करने के बाद में ये देखा गया कि भाई इसका कंपोजिशन किस तरीके से किया जाए, यहाँ इस कॉर्पोरेशन को एस्टैब्लिश करने के लिए हम कैसे इसका कंपोजिशन करें, कौन ऐसी अथॉरिटीज हम लोग बिठाएं कि आगे वो काम कर पाए। तो यहाँ पर जो एस्टैब्लिशमेंट किया गया वो किस तरीके से किया गया, एस्टैब्लिशमेंट किया गया फर्स्ट यहाँ पर एक मेयर, यहाँ पर एक मेयर इलेक्ट किया गया and nine alderman, nine alderman, one mayor and nine alderman. अभी जो नाइन एल्डरमैन है, इन नाइन एल्डरमैन में से आउट ऑफ दीज जो सेवन एल्डरमैन होंगे, मैं यहां अलग पेन से मार्क करती हूं तो आप लोगों को ज्यादा इजी होगा। सेवन एल्डरमैन, सेवन एल्डरमैन ये ब्रिटिश बॉर्न होने चाहिए, ब्रिटिश बॉर्न नेचुरल होने चाहिए, natural subject, natural British born subject के होने चाहिए, ठीक है। तो यहां आप लिख लीजिए natural born, natural born British subject, British subject, ठीक है, नेचुरल बॉर्न ब्रिटिश सब्जेक्ट के होने चाहिए। डन। अगर मैं बात करूं, दो एल्डरमैन रिमेनिंग रह गए हैं, तो दो एल्डरमैन को हम लोग डिफरेंट कलर से मार्क करते हैं। देखिए टू एल्डरमैन, जो टू एल्डरमैन रिमेनिंग है ये कौन सी नेशनैलिटी के होने चाहिए? तो ये कहा गया कि भाई देखो सात का ख्याल रखना कि सात नेचुरल बॉर्न ब्रिटिश सब्जेक्ट के होने चाहिए, इंग्लिश होने चाहिए, ब्रिटिशर्स होने चाहिए, ब्रिटिश बॉर्न होने चाहिए, ठीक है। बाकी जो दो हैं वो आप किसी भी नेशनैलिटी स्टेट के आप ले सकते हो, ठीक है। तो दो एल्डरमैन जो हैं वो एनी नेशनैलिटी के हो सकते हैं, एनी नेशनैलिटी ऑफ स्टेट, ठीक है। ये लो जी, ये तो हमारा हो गया एल्डरमैन का किस तरीके से इन्होंने डिवीजन किया कि सात एल्डरमैन नेचुरल बॉर्न होने चाहिए ब्रिटिश सब्जेक्ट के और दो एल्डरमैन किसी भी नेशनैलिटी के हो सकते हैं, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं, अब हम लोग नेक्स्ट अपना जो बात करने जा रहे हैं वो किस पे बातें करेंगे कि भाई कंपोजिशन तो आपने कर दिया, अब क्योंकि आपने कंपोजिशन कर दिया तो ये जाहिर सी बात है कि यहाँ पर रिमूवल का भी प्रावधान आएगा। प्रोविजन अगर कंपोजिशन का आया है तो रिमूवल का भी आएगा, ऑफिस होल्ड करने का भी आएगा, अपॉइंटमेंट का भी आएगा। क्योंकि कंपोजिशन की बातें हो गई हैं तो अब पहले हम डायरेक्टली रिमूव नहीं करेंगे, कंपोज करने का बताया कि एक एल्डरमैन और, I am sorry, one mayor और नाइन एल्डरमैन होने चाहिए। इसमें से किस तरीके से एल्डरमैन आपको इलेक्ट करने हैं वो हमने बता दिया। अब बात करते हैं कि इनका इलेक्शन या अपॉइंटमेंट किस तरीके से हुआ। पहले हम अपॉइंटमेंट की बातें करेंगे, कंपोजिशन बताने के बाद अब हम लोग बातें करेंगे अपॉइंटमेंट की। फर्स्ट है अपॉइंटमेंट, अपॉइंटेड। देखो फर्स्ट टाइम जो अपॉइंटमेंट होगा वो कौन करेगा, फर्स्ट अपॉइंटमेंट कौन करेगा? First appointed by first mayor और एल्डरमैन जो अपॉइंट हुए होंगे ना, तो वो first appointed by charter itself. उनको किसने अपॉइंट किया? First appointed by charter itself. पहली पहली बार जो अपॉइंट होंगे उनको तो चार्टर ही अपॉइंट करेगा। बहुत ही जस्टिफाइड रीजन है। पहले जब नया नया कॉर्पोरेशन बन रहा है तो किसी को तो अपॉइंट करना पड़ेगा, तो चार्टर ही अपॉइंट करेगा, क्योंकि अभी ऑलरेडी कोई मेयर और एल्डरमैन है नहीं एक दूसरे को इलेक्ट करने के लिए, तो बेटर की चार्टर इटसेल्फ उनको अपॉइंट कर दे। लेकिन after first appointment, after first appointment जो सबसीक्वेंट अपॉइंटमेंट होगा, यानी कि आफ्टर फर्स्ट, आफ्टर फर्स्ट जो भी सबसीक्वेंट अपॉइंटमेंट होगा उसको अब कौन करेगा, उसमें अब कौन अपॉइंटमेंट का डिसीजन लेगा? उसमें देखो मेयर को अपॉइंट करेंगे एल्डरमैन, क्योंकि एल्डरमैन की जो काउंटिंग है वो ज्यादा है, तो एल्डरमैन यहाँ पर अपॉइंट करेंगे मेयर को, इलेक्ट करेंगे। तो एल्डरमैन अब मिलकर के क्या करेंगे, alderman will elect mayor, mayor को इलेक्ट कर देंगे, ठीक है। अब ये ऑफिस कब तक होल्ड करेंगे, यहाँ अपॉइंटमेंट की बात तो हो गई, लेकिन अब बात यहाँ आई कि भाई ये बताओ, ये भी बता दो कि ऑफिस कब तक होल्ड करेंगे। तो ऑफिस होल्ड करने की अगर बात की जाए तो ये ऑफिस करेंगे hold for life, office hold करेंगे फॉर लाइफ। मैं, अ, नेक्स्ट अपना पेज ले रही हूँ, होल्ड ऑफिस फॉर लाइफ, जिंदगी भर के लिए ऑफिस होल्ड करेंगे, या फिर till residence in presidency town, ठीक है, और till residence in presidency town, till residence in presidency town, इतने टाइम तक ये लोग ऑफिस होल्ड करेंगे, ठीक है, क्लियर है, ऑफिस होल्ड करेंगे इतने टाइम तक।
Office hold. Done. हमने क्या क्या बातें की हैं? स्टैब्लिशमेंट होगा कॉर्पोरेशन का, नेक्स्ट कंपोजिशन किस तरीके से होगा, कंपोजिशन के बाद में अपॉइंटमेंट कैसे हुआ, और अपॉइंटमेंट होने के बाद ऑफिस कितने समय तक होल्ड करेंगे। अब ये सब बातें कर ली हैं तो अगली बात जो हम करेंगे वो हम बात करेंगे रिमूवल की, वो हम बात करेंगे रिमूवल की। अब ये भी बता दो इनको किस तरीके से बाहर निकाला जा सकता है, रिमूव किया जा सकता है। रिमूवल कौन करेगा? Removal by governor in council. कौन करेंगे? Governor in council. मैं डिफरेंट पेन से लिख रही हूँ, डिफरेंट कलर से लिख रही हूँ ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए। Removal by governor in council, removal by governor in council, removal by governor in council, removal by governor in council. अब रिमूवल हो गया तो मुझे ये बताओ कि रिमूवल होने के बाद में रिमूवल होगा क्यों? रीजनेबल रीजन होना चाहिए, रीजनेबल कॉज होना चाहिए। Removal by governor in council for reasonable cause, for reasonable cause, reasonable cause होना चाहिए, ठीक है। रीजनेबल कॉज के लिए आप रिमूव कर सकते हो, लेकिन अगर रिमूव करने के बाद अपील करना है फॉर रिमूवल, रिमूवल के डिसीजन के लिए अगर अपील करना है, मान लीजिए कि यहाँ पर रिमूवल हो गया है तो अब अपील करें तो किसके पास जाएं? तो रिमूवल के लिए अगर अपील करना है तो अपील कहाँ होगा? King in council. अपील कहाँ होगा? King in council in England, in England, in England, ठीक है जी, इन इंग्लैंड। रिमूवल की अगर अपील देनी है, रिमूवल की अपील अगर देनी है, रिमूव कर दिया यहां पर मेयर को या एल्डरमैन को, और उस डिसीजन की अगर अपील करनी है तो वो कहां जा सकती है? किंग इन काउंसिल के पास में, ठीक है। गवर्नर इन काउंसिल के डिसीजन के अगेंस्ट में अगर अपील करना है तो, ठीक है। मान लीजिए रिमूव कर दिया, अब जो पार्टी है जिसको रिमूव किया गया है, जो अथॉरिटी है, वो सेटिस्फाई नहीं है डिसीजन से, गवर्नर इन काउंसिल के रिमूवल के डिसीजन से, तो जाए और किंग इन काउंसिल के पास में वो क्या कर दे, अपना अपील फाइल कर सकती हैं, ठीक है। अब अगर हम बातें करें फर्दर कि ओथ यहां पर कैसे ले सकते हैं, ओथ किसके सामने ली जा सकती है? गवर्नर एंड काउंसिल के सामने ओथ ली जाएगी। तो ओथ की अगर हम बात करें, यहाँ रिमूवल की हमने बातें तो कर ली हैं, अगर मैं बात करूं ओथ की, तो ओथ किसके सामने ली जा सकती है? Oath before Oath before governor and council, governor and council. Governor और काउंसिल के सामने ओथ ली जा सकती है। शपथ लेते हैं ना कि मैं इस पद के लिए नियुक्त हो रहा हूं और मैं अपना पूरा, अ, ईमानदारी के साथ में काम करूंगा, इस, इस तरीके से ओथ लेते हैं, आपको पता होगा, शपथ लेते हैं। तो वो सभी किसके सामने किया जाएगा? गवर्नर और काउंसिल के सामने। तो ये है हमारा पूरा कंप्लीट फर्स्ट पॉइंट। होपफुली आप लोगों को समझ आया होगा और नोट कर लिया होगा आपने। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। तो मैं नेक्स्ट स्लाइड ले रही हूँ। सेकंड जो हमारा पॉइंट है, सेकंड जो हमारा पॉइंट है वो है civil administration. Civil administration, civil administration and establishment of, establishment of mayor's court, establishment of mayor's court कहां पर? In presidency towns, in presidency towns. Presidency towns के अंदर में मेयर कोर्ट को एस्टैब्लिश करना और सिविल एडमिनिस्ट्रेशन, इस बारे में भी ये पॉइंट आपको सभी बातें बताएगा। तो पहली बात जो इस पॉइंट के अंदर में आती है, पहले तो आप अंडरलाइन कर लीजिए इस पॉइंट को, ये हेडिंग जो है इसको अंडरलाइन करिए। अब हम लोग इसके बारे में बातें करेंगे। आओ जरा अब इसके बारे में बातें करते हैं थोड़ी थोड़ी। चलिए देखो, यहां कुछ सब पॉइंट्स मैं आपको बताने जा रही हूं। मेयर और एल्डरमैन, मेयर और एल्डरमैन मिल करके फॉर्म करेंगे मेयर्स कोर्ट। ये लोग मिलकर के क्या करेंगे? फॉर्म करेंगे court of record, court of record form करेंगे। Mayor and nine alderman, nine alderman form करेंगे court of record. C O R stands for court of record. आप लोगों की सहूलियत के लिए मैं यहां पर लिख देती हूं, भूल ना जाएं आप लोग, कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड। मैं बता भी रही हूं और नोट भी साथ में इसलिए कर रही हूं कि आप में से कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो, कुछ क्या मैक्सिमम सभी होते हैं जो लोग सुन रहे हैं वीडियो को, लेकिन बीच-बीच में दिमाग हम लोगों का कहीं और घूमने चला जाता है।
तो उसी को ध्यान में रखते हुए मैं सी ओ आर को यहाँ पर इलेबोरेट कर दिया है कि ये कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड है। बाद में आप लोग ये ना सोचे कि ये सी ओ आर था क्या, फिर आपको वीडियो रिवाइंड करके देखना पड़े। तो ये थोड़ा सा इजी मैंने आप लोगों के लिए कर दिया है, क्योंकि हम लोग स्टूडेंट लाइफ में थे तो इस तरीके से हम लोगों के साथ भी हुआ करता था। इवन इनफैक्ट हर किसी के साथ होता है, है ना, वो ठीक है, आ, वो होता है, सबके साथ में होता है, नेचुरल चीजें हैं, है ना। तो अगर इस तरीके से कभी होता है तो आप लोगों को ये आसान रहेगा नोट करने के लिए, ठीक है। तो मेयर और नाइन एल्डरमैन मिलकर के फॉर्म करेंगे कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड, और यही कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड को हम नाम देंगे मेयर कोर्ट का, ठीक है। तो ये किस नाम से जाना जाएगा, which called, which called mayor court. इसी को ही हम मेयर कोर्ट के नाम से बोलेंगे, ठीक है। इसको ही हम किस नाम से बुलाएँगे, मेयर कोर्ट के नाम से, which called as mayor court. Done. Next बातें करें तो एक मेयर और दो एल्डरमैन, एक मेयर और दो एल्डरमैन जो कि इंग्लिश होने चाहिए, इंग्लिश, ठीक है, इंग्लिश एल्डरमैन होने चाहिए। मैं इंग्लिश इसलिए लिख रही हूं क्योंकि किसी भी नेशनैलिटी के हो सकते हैं दो, तो ये दो अदर नेशनैलिटी के ना आ जाएँ, इसीलिए यहाँ पर दो एल्डरमैन इंग्लिश होने चाहिए, स्पेसिफिकली इन लोगों ने बताया है। और मेयर मिलकर के क्या करेंगे, कोरम, कोरम फॉर्म करेंगे, कोरम, कोरम, कोरम फॉर्म करेंगे। अब कोरम क्या होता है ये लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था, लेकिन जो लोग फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं या जो लोग भूल गए हैं उन लोगों के लिए कोरम का मतलब है जब भी किसी मैटर को डिस्कस किया जाता है मीटिंग के अंदर में, तो डिस्कशन के टाइम पे मिनिमम नंबर ऑफ मेंबर्स कितने रिक्वायर्ड होते हैं कि डिस्कशन इनिशिएट किया जा सके, शुरू किया जा सके, उसको हम कोरम बोलते हैं, उस प्रोसेस को हम कोरम बोलते हैं। Minimum number of members required to initiate the discussion is quorum. Done. तो यहाँ पर मेयर और टू एल्डरमैन जो कि इंग्लिश होंगे वो फॉर्म करेंगे कोरम। अब बात करते हैं मीटिंग की, सिटिंग की। सिटिंग कितनी बार हो सकती है? सिटिंग एटलीस्ट, एटलीस्ट नहीं, नॉट मोर देन लिखिए, sitting not more than, sitting not more than thrice, thrice या थ्री टाइम्स लिख लीजिए, not more than three times, three times in week, एक हफ्ते के अंदर तीन बार से ज्यादा सिटिंग नहीं होनी चाहिए, sitting not more than three times in a week. अब नेक्स्ट हमारा है अपील किसके पास जाएगी, अपील किसके पास में जाएगी। तो नेक्स्ट अपना जो पॉइंट है वो आप अपील का लिख लीजिए। अपील किसके पास में जाएगी, मान लीजिए मेयर कोर्ट ने अगर कोई डिसीजन दे दिया तो अब अपील किसके पास में जाएगा, गवर्नर इन काउंसिल के पास में। Appeal lays to governor and council, appeal lays to governor and council, appeal lays to governor and council. और किसके डिसीजंस के against, against mayor court decision, against mayor court, मैं एम सी लिख रही हूं यहां पर, अगेंस्ट मेयर कोर्ट्स डिसीजन। अगर अपील करना है तो वो गवर्नर एंड काउंसिल के पास में जाएगा, ठीक है। लेकिन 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 मान लीजिए, मान लीजिए अगर वैल्यू बहुत ज्यादा है, अगर वैल्यू बहुत ज्यादा है, कितनी ज्यादा, अबव थाउजेंड पगोडाज, तो वो अपील कहां जाएगी। तो अब देखिए लास्ट पॉइंट है इसका, सब पॉइंट, अपील ऐसे मैटर की जो कि मैटर या वैल्यू, वैल्यू भी लिख सकते हैं आप यहां पर, अबव अबव थाउजेंड पगोडाज, थाउजेंड पगोडाज, थाउजेंड पगोडाज से ज्यादा की अगर वैल्यू है तो इसका अपील कहां पर जाएगा, किंग इन काउंसिल के पास। सुप्रीम वही है, किंग इन काउंसिल इंग्लैंड में। तो अगर ज्यादा वैल्यू का कोई भी ऑफेंस है, कोई भी डिसीजन है, तो वो कहां, उसकी अपील किसके अगेंस्ट, किसके पास में जाएगी, किंग इन काउंसिल के पास। तो लास्ट आप यहां लिख लीजिए किंग इन काउंसिल, ठीक है, किंग इन काउंसिल के पास ये अपील चली जाएगी। डन है, क्लियर है, आप नोट कर लीजिए। ओके, नाउ नेक्स्ट हम लोग बातें करें तो क्रिमिनल एडमिनिस्ट्रेशन की बातें करते हैं। Criminal administration and establishment of quarter sessions. तो थर्ड हमारा जो पॉइंट है, थर्ड हमारा जो पॉइंट है वो हम बात करते हैं क्रिमिनल एडमिनिस्ट्रेशन की।
थर्ड पॉइंट है criminal administration, criminal administration and establishment of, establishment of quarter sessions, establishment of quarter sessions, ठीक है। Criminal administration and establishment of quarter sessions. Criminal administration and establishment of quarter sessions की अगर मैं बात करूं तो यहां पर गवर्नर और फाइव सीनियर मेंबर्स, गवर्नर और फाइव सीनियर मेंबर्स, किसी और कलर से हम लोग लिखते हैं इसको ताकि थोड़ा सा क्लैरिटी निकल के आए। देखिए governor, governor and five senior member, governor and five senior member of council, five senior member of council, five senior member of council elected as, elected as justice of peace. Justice of peace के लिए किसको इलेक्ट किया जाएगा? गवर्नर और पाँच सीनियर मेंबर, पाँच सीनियर मोस्ट जो मेंबर होंगे उनको कहा, किसके? काउंसिल के, five senior member of council and governor, इनको इलेक्ट किया जाएगा as justice of peace. Criminal administration की बात कर रही हूं। और इनको पावर क्या होगी? Power to arrest and punish, power to arrest and punish. इनके पास पावर होगी कि ये अरेस्ट कर सकते हैं ऑफेंडर को जिसने ऑफेंस कमिट किया है, और ये पनिश कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है होल्ड करेंगे, होल्ड करेंगे क्वार्ट-, अ, क्वार्टरली सेशंस, क्वार्टरली सेशंस किसके लिए? For trial of all offences, for trial of all offences, trial of all offences, ठीक है। सभी तरीके के ऑफेंसेस के लिए ट्रायल करने के लिए क्वार्टरली ये सेशन होल्ड करेंगे, ठीक है। एंड फॉर ट्रायल ये लोग four times in a year at least hold करेंगे ये क्वार्टर सेशंस, ठीक है। And hold these sessions, hold sessions at least four times in a year, hold sessions at least four times in a year, at least four times in a year.
Four times in a year. एक साल में कम से कम चार बार होल्ड करना है और क्वार्टरली सेशन होल्ड करना है for trial of all offences. ठीक है, सो नोट कर लीजिए। अब हम लोग अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ बढ़ रहे हैं जो है jury trial in criminal cases. Jury trial in criminal cases. तो नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट है वो है jury trial in criminal cases. Fourth है हमारा ये point, jury trial in criminal cases. Jury trial in criminal cases. देखिए यहाँ दो जूरी होंगे, ग्रैंड जूरी और पेटी जूरी। ठीक है, तो यहाँ पर क्रिमिनल केसेस जो हैं उनको किस तरीके से रिजॉल्व किया जाएगा, यहाँ पर क्रिमिनल केसेस को किस तरीके से रिजॉल्व किया जाएगा with the help of jury. तो आप यहाँ लिख लीजिए criminal cases, criminal cases decided with the help of jury, with the help of jury, with the help of jury. जैसे आज हमारे जजेस डिसाइड करते हैं, उस समय पर जूरी कहा जाता था। ठीक है, तो with the help of jury criminal cases decide किए जाएँगे। ठीक है, और यहाँ पर जूरी क्या होंगे, कौन होंगे, grand jury and petit jury, grand jury and petit jury. ठीक है, अगर हम बात करें ग्रैंड जूरी की, सुनने में थोड़ा सा बड़ा नाम लग रहा है ग्रैंड जूरी, पेटी जूरी थोड़ा छोटा लग रहा है। ग्रैंड जूरी की अगर हम बात करें तो ग्रैंड जूरी में, ग्रैंड जूरी के अंदर में कंसिस्ट करेंगे 23 पर्सन्स, कंसिस्टेड 23 पर्सन्स, 23 लोग इसमें कंसिस्ट करेंगे ग्रैंड जूरी के अंदर। और इनका काम क्या होगा, इनका काम क्या होगा, इनका काम होगा टास्क। यहां टास्क क्या होगा ग्रैंड जूरी का, टास्क होगा पर्सन को प्रेजेंट करना, पर्सन जिसने ऑफेंस कमिट किया है, ऑफेंस या क्राइम कमिट किया है, ऑफेंस कमिट किया है या क्राइम कमिट किया है, ऑफेंस या फिर commit a crime, committed a crime, इनको प्रेजेंट करना, कमिटेड अ क्राइम, प्रेजेंट करना है इनको, प्रेजेंट करना है before jury, before jury present करना है all the evidences, all the evidences, all the evidences placed, all the evidences placed before jury, all the evidences placed before jury. Jury के सामने सभी तरीके के एविडेंसेस जो भी ऑफेंडर के अगेंस्ट में हैं वो सभी प्रेजेंट करने हैं। अगर मान लीजिए ग्रैंड जूरी को सभी एविडेंसेस को देखने के बाद ऐसा लगता है कि जिस पर्सन पे एलिगेशंस लगाए जा रहे हैं वो पर्सन प्राइमा फेसाई एविडेंसेस देखने के बाद में ऐसा रियलाइज हो रहा है ग्रैंड जूरी को कि जिस पर्सन पे एलिगेशंस लगाए जा रहे हैं उसके अगेंस्ट में कोई केस बनता ही नहीं है, no prima facie case, evidence देख के पता लग रहा है कि कोई भी केस नहीं बनता इस अक्यूज्ड के अगेंस्ट, तो क्यों हम इसको जबरदस्ती बाँध के रखें, इसको एक काम करते हैं बिना ट्रायल किए हुए ही हम इसको एक्विट कर देते हैं, रिलीज कर देते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जूरी क्या कर सकता है, जूरी यहाँ क्या कर सकता है, रिलीज कर सकता है, रिलीज या एक्विट लिख लीजिए आप, better to write acquittal. Evidence present करने के बाद में अगर ऐसा लगता है जूरी को, ऐसे वर्डिक्ट पे वो रिटर्न होते हैं कि दो, no prima facie case was there, no prima facie case, no prima facie case, no prima facie case, तो अक्यूज्ड का एक्विटल हो सकता है, अक्यूज्ड एक्विट हो सकता है, एक्विटल हो सकता है without trial, acquittal without trial. ठीक है जी, बिना ट्रायल के एक्विटल किया जा सकता है, बिना ट्रायल के अक्यूज्ड का एक्विटल किया जा सकता है। आप नोट कर लीजिए। नाउ नेक्स्ट हमारा जो स्लाइड है, होपफुली आपको ये पॉइंट समझ आ गया होगा जूरी के बारे में जो भी हमने डिस्कशन किया कि, अ, 23 पर्सन होने चाहिए ग्रैंड जूरी के अंदर में, और यहाँ पर टास्क जो है वो क्या दिया जाएगा, जो भी पर्सन कमिट किया है क्राइम या जिस पर्सन ने ऑफेंस कमिट किया है ऑफेंडर, उसके अगेंस्ट में जितने भी एविडेंसेस होंगे वो जूरी के सामने प्रेजेंट किए जाएँगे, प्लेस किए जाएँगे, और उन एविडेंसेस को देखने के बाद अगर जूरी को ऐसा रियलाइज होता है कि कोई भी प्राइमा फेसाई केस अक्यूज्ड के अगेंस्ट नहीं बन रहा है, तो एक काम करते हैं, इसको बिना ट्रायल किए हुए ही एक्विट कर देते हैं, रिलीज कर देते हैं। ठीक है, तो उसको रिलीज कर देंगे यहाँ पर। डन है। लास्ट पॉइंट हमारा है लेजिस्लेटिव पावर से रिलेटेड।
लास्ट हमारा जो पॉइंट है वो है लेजिस्लेटिव पावर से रिलेटेड। आइए लास्ट पॉइंट हम लोग डिस्कस करते हैं, that is fifth point. Fifth point को अगर हम डिस्कस करें तो हमारा फिफ्थ पॉइंट क्या है? Conferment of legislative power, conferment of legislative power, conferment of legislative power. जिसको नहीं पता लेजिस्लेटिव पावर वो नोट कर लीजिए, लॉ मेकिंग पावर, लॉ बनाने की पावर को लेजिस्लेटिव पावर कहा जाता है, ठीक है। Conferment of legislative power on governor and council, on governor and council. देखो इस समय पर गवर्नर एंड काउंसिल के पास में लेजिस्लेटिव पावर हुआ करती थी। लॉ मेकिंग पावर किसके पास हुआ करती थी? गवर्नर एंड काउंसिल के पास, ठीक है। आइए अपना डिस्कशन शुरू करते हैं हम लोग। क्या क्या यहाँ पर बातें की गई। देखिए गवर्नर एंड काउंसिल के पास में क्या पावर्स थी? गवर्नर एंड काउंसिल के पास पावर थी बाईलॉज बनाने की। बाईलॉज यानी कि एडिशनल रूल्स रेगुलेशन को हम लोग बाईलॉज बोलते हैं। एडिशनल रूल रेगुलेशन की जरूरत पड़ती है किसी भी कॉर्पोरेशन को या किसी भी काम को कैरी आउट करने के लिए, जिसके लिए हम रूल्स रेगुलेशन बना रहे हैं। एक standardise form rule and regulation होता है, वो हम बना रहे हैं तो वो डे टू डे ऑपरेशन में काम आएगा, राइट। उनको प्रॉपर गवर्न करने के लिए काम आएगा। प्रॉपर वर्क को प्रॉपरली गवर्न करने के लिए कुछ रूल्स रेगुलेशन की जरूरत पड़ती है, जिसको हम बायलॉज कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या क्या पावर है? To make, to make bylaws, to make bylaws. Bylaw का मतलब होता है additional rules and regulation. Rules बना सकते हैं, ऑर्डिनेंस बना सकते हैं। ऑर्डिनेंस, ऑर्डिनेंस यानी कि अध्यादेश। अध्यादेश तब लाया जाता है जिस समय पार्लियामेंट सेशन में नहीं होता, जिस समय पार्लियामेंट सेशन में नहीं है और लग रहा है कि किसी भी लॉ को इंप्लीमेंट करने की, पास करने की रिक्वायरमेंट पड़ रही है, तो उस समय पर इंप्लीमेंट कर दिया जाता है और वो through the help of, with the help of ordinance किया जाता है, ठीक है। तो to make bylaws, rules and ordinance, and ordinance for किसके लिए बनाएंगे ये सब रूल्स रेगुलेशन ऑर्डिनेंस किसके लिए बनाएंगे? जैसा कि मैंने अभी कहा, कॉर्पोरेशन के अफेयर्स को मैनेज करने के लिए, कॉर्पोरेशन के अफेयर्स को गवर्न करने के लिए, कैरी आउट करने के लिए, चलाने के लिए। फॉर कॉर्पोरेशन, फॉर कॉर्पोरेशन।
for corporation and inhabitants, inhabitants of presidencies, inhabitants of presidencies, inhabitants of presidencies, ठीक है, inhabitants of presidencies. Okay, next है क्या पावर होंगी, किस तरीके के रूल्स ये लोग बना सकते हैं। Power to punish, power punish, power to make laws for punishment, make laws for punishment, for punishment to those persons, to those persons, to those persons who breach the laws, who breach the law, who breach the laws. जो भी लोग लॉ को ब्रीच करेंगे उन सभी के लिए लॉ बनाने के लिए, उन सभी के लिए पनिशमेंट के रूल्स बनाने की पूरी पूरी पावर है किसके पास में, गवर्नर एंड काउंसिल के पास। ठीक है, लास्ट हमारा है पनिशमेंट जो भी आप डिसाइड कर रहे हैं, इन्होंने कहा कि भाई देखो जो भी पनिशमेंट आप डिसाइड कर रहे हो ये ध्यान रखना कि वो रीजनेबल हो, वो रीजनेबल हो, ऐसा ना हो कि वो इंग्लैंड के जो लॉ है उन्हीं को कॉन्ट्ररी कर रही हो, इंग्लैंड के लॉ के अगेंस्ट में हो एकदम। अगर इंग्लैंड में किसी, अ, ऑफेंस का पनिशमेंट, किसी भी ऑफेंस का पनिशमेंट इंग्लैंड के अंदर में लाइफ इंप्रिजनमेंट है, तो यहाँ तुम ऐसा मत करना कि उसी सेम ऑफेंस के लिए डेथ सेंटेंस दे देना। बात समझ आ रही है? तो आप ये ध्यान रखिएगा कि जब भी आप कोई पनिशमेंट डिजाइन कर रहे हैं, पनिशमेंट से रिलेटेड कोई भी लॉ बना रहे हैं, तो ऐसा लॉ बनाइएगा कि वो इंग्लैंड के लॉ से कॉन्ट्रेरी ना हो, उससे मिलता जुलता हुआ हो या उसकी बात से थोड़ा सा नीचे हो। बात समझ आ रही है? उसको आपको क्रॉस नहीं करना, काटना नहीं है इंग्लैंड के लॉ की लिखी गई पनिशमेंट को। तो जो भी आप पनिशमेंट बना रहे हैं, पावर आपको पनिशमेंट बनाने की दी गई है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप अपनी मनमानी कर देंगे और किसी भी ऑफेंस के लिए आप कोई भी सजा दे देंगे जो भी आपको ठीक लगेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता। इंग्लैंड के लॉ के अकॉर्डिंग जो भी पावर डिसाइडेड है उसके कॉन्ट्ररी नहीं होनी चाहिए। तो आप लिख लीजिए punishment should be reasonable and not contrary, not contrary to England laws, England laws, England laws. और ऐसा इसीलिए कहा गया क्योंकि पेरेंट तो यही है, और पेरेंट की बात को तो आज तक हम और आप भी नहीं क्रॉस कर पाए। बात समझ रहे हैं? तो इंग्लैंड के जो लॉ है वो पेरेंट लॉ है, तो इस बात का खास ख्याल रखिएगा कि पनिशमेंट डिजाइन करते वक्त पनिशमेंट की पावर दी गई है, तो ये ध्यान रखिएगा कि पेरेंट लॉ से कॉन्ट्ररी नहीं होना चाहिए। उनकी बात को अगर काटा तो फिर देखो आपको हर्जाना भुगतना पड़ सकता है, जैसे हम लोगों को भी हर्जाना भुगतना पड़ता है अगर हम पेरेंट्स की बात को काट देते हैं तो। तो इसी तरीके से पेरेंट की बात को नहीं काट सकते। पेरेंट कौन? England law. बात समझ आई? तो उम्मीद है आप लोगों को ये पाँचों पॉइंट्स अच्छे से क्लियर हुए होंगे। अब मैं आप लोगों के लिए समरी में सारे पॉइंट्स गैदर कर देती हूँ। नंबर वन, हमने क्या क्या डिस्कशन किया था? हमने डिस्कशन किया था provisions for, provisions for charter 1726। तो फर्स्ट हमारा जो पॉइंट इसमें था वो था establishment of corporation, establishment of corporation at Bombay and Calcutta, establishment of corporation at Bombay and Calcutta. Point number two, point number two हमारा था civil administration, civil administration and establishment of mayor's court in presidency town, in presidencies, ठीक है, इन प्रेसिडेंसीज। थर्ड हम लोग आ, लिख रहे हैं अपना थर्ड जो पॉइंट है वो है criminal administration, criminal administration and quarter sessions की बात थी, quarter sessions, criminal administration and quarter sessions. Fourth हमारा जो पॉइंट है वो था, फोर्थ पॉइंट हमारा था criminal cases decided by jury, criminal cases decided by jury. Jury में दो जूरी थी, ग्रैंड जूरी और पेटी जूरी। फिफ्थ और लास्ट पॉइंट हमारा जो है वो है, फिफ्थ पॉइंट हमारा क्या है, conferment of legislative power, conferment of legislative power, conferment of legislative power, law making power.
Conferment of legislative power on governor and council, ठीक है। तो लीजिए ये हमारे थे फाइव पॉइंट्स, ये फाइव पॉइंट्स हमारे सामने हैं। उम्मीद है आप लोगों को आज की क्लास बहुत अच्छे से समझ आई होगी और आपने नोट्स भी प्रॉपर डिजाइन किए होंगे। इन सभी को आप प्रॉपर से नोट्स को अगर डिजाइन करेंगे जैसे मैं आपको करवा रही हूं, तो आपको एक एक क्लास मेरे साथ साथ में लर्न होती चली जाएगी। बस एक बार आपको रिवीजन देना है एग्जाम के टाइम पे और एक रीडिंग जस्ट आपको अपने नोट्स की यानी कि बुक्स की देनी है जो कि आपके डिटेल्ड नोट्स हैं। वो डिटेल्ड नोट्स इसी की कंसिस्टेंसी में बनाए गए हैं। ये जो लेक्चर्स हैं वो इसी हिसाब से बनाए गए हैं कि आपके जो नोट्स हैं उसी का ही समराइज्ड मैनर है ये, और आपको मैंने अंडरस्टैंड करवाने के लिए प्रॉपर तरीके से आपको थोड़ा-थोड़ा एक्सप्लेन भी किया हुआ है। तो आप लोगों को अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करिएगा, सो दैट कि मैं इसी तरीके के वीडियोस आप लोगों के लिए लेकर के आती रहूं। वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा ताकि आप लोगों के दोस्तों की भी मदद हो जाए। आपके जो दोस्त हैं जो स्ट्रगल कर रहे हैं इस सब्जेक्ट के अंदर स्पेशली, कम से कम उन लोगों की तो हेल्प हो जाए, है ना। दोस्ती थोड़ा तो निभाना पड़ेगा। तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you so much, take care, bye bye.